Hello friends, welcome to my channel easy life with Sangeeta. अगर आपको अचानक से किसी शादी पार्टी में जाना है और आपका चेहरा बहुत ही डल हो रहा है, बेजान हो रहा है और आपको अपना फेस बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है, तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, आपको एक सिंपल सा face pack बनाना है और अपने फेस पर लगाना है। फिर आप देखिएगा इतना निखार आएगा कि सब देखते रह जाएंगे। तो चलिए बताती हूँ आपको कैसे ये face pack बनाना है और कैसे लगाना है। सबसे पहले आपको अपने फेस को क्लीन करना है। अगर फेस पर कोई मेकअप है तो उसे साफ़ करना है, धूल मिट्टी लगी हुई है उसे क्लीन करना है। अगर आप किचन में से भी आए हो ना, तब भी आपको अपने फेस को पहले क्लीन करना है, क्योंकि जब हम किचन में काम करते हैं तो ऑयल वगैरह थोड़ा बहुत हमारे फेस पर लग ही जाता है, तो उसे क्लीन करना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, मैंने अपने फेस को पहले ही क्लीन किया हुआ है, लेकिन फिर भी मैं अभी यहाँ रोज़ वाटर से अपने फेस को क्लीन करूँगी। आप रोज़ वाटर या कोई भी टोनर जो इस्तेमाल करते हो उससे अपने फेस को क्लीन करें। ठीक है,
गुलाब जल स्प्रे करने के बाद मैंने ये कॉटन ली है और कॉटन से इस तरीके से अपने फेस को साफ़ कर रही हूँ। इस तरह आपके फेस पर जो भी मेकअप, धूल मिट्टी, चिकनाई, प्रदूषण जो भी कुछ होगा वो निकल जाएगा और फेस एकदम साफ़ हो जाएगा और आपके जो पोर्स हैं वो भी एकदम क्लीन हो जाएंगे। और अब हम face pack बनाएंगे, तो इसके लिए मैंने लिया है एक चम्मच दही। दही का इस्तेमाल करके आप अपनी खूबसूरती को बहुत ही बढ़ा सकते हैं। अब आपको इस दही में डालना है शहद, तो यहाँ पर आपको आधा चम्मच इसमें शहद डाल देना है। अब ये थर्ड इंग्रेडिएंट लिया है ऑलिव ऑयल, आधा चम्मच ही मैं इसमें ऑलिव ऑयल डाल रही हूँ। केवल तीन चीज़ों के इस्तेमाल से ये बहुत ही बढ़िया face pack तैयार हो जाएगा। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। अब अगर आपके पास ऑलिव ऑयल ना हो तो इसकी जगह आप दो विटामिन ई के कैप्सूल इसमें ऐड करें। सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं, तो अब इसे आपको अपने फेस पर बहुत ही अच्छी तरह लगा लेना है। इस तरीके से पूरे फेस पर लगाएंगे, आप चाहें तो नेक पर भी इसे लगा सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने इसे बहुत ही अच्छी तरीके से अपने फेस पर लगा लिया है। अब आप हल्के हाथों से अपने फेस पर मसाज करेंगे। दही, ऑलिव ऑयल और शहद तीनों ही चीज़ें आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से क्लीन करेंगी और ये face pack लगाने से आपके चेहरे पर जो भी दाग धब्बे हैं वो दूर हो जाएंगे, साथ ही आपकी स्किन बहुत ही यंग हो जाएगी। अगर आपकी स्किन पर एजिंग के साइन नज़र आते हैं तो वो भी रिमूव हो जाएंगे, आपकी स्किन लाइटिन, टाइटिन और ब्राइटिन हो जाएगी। अगर आपकी स्किन लूज़ हो रही है, स्किन में बिल्कुल कसावट नहीं है, तो आप इस पैक को रेगुलर लगाइए फ्रेंड्स, इससे आपकी स्किन में कसावट आएगी, कलर फेयर होगा और बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको हल्के हाथों से लगभग सात से आठ मिनट तक के लिए ऐसे मसाज करनी है।
आपको वीक में कम से कम दो से तीन बार इसे ज़रूर लगाना है। इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। अगर आप कहीं शादी पार्टी में जा रहे हैं तो आपने अगर फेशियल नहीं करवाया है, ब्लीच नहीं करवाई है, तो केवल ये पैक लगाइए और फिर इस पैक को लगाने के बाद फेस को क्लीन करने के बाद आप मेकअप करिए, शादी पार्टी में जाइए, आपके फेस पर ऐसा निखार आएगा कि सब देखते रह जाएंगे। इस face pack को बनाने के लिए आपको कुछ भी स्पेशल मार्केट से भी नहीं खरीदना पड़ेगा। बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं और इसे आप अपने फेस पर लगाइए। इसका रिज़ल्ट आपको खुद नज़र आने लगेगा। आपके फेस पर एक बहुत अच्छी शाइन आपको देखने को मिलेगी, jhuriya झाइयाँ रिमूव हो जाएंगी, दाग धब्बे रिमूव हो जाएंगे और चेहरा बहुत ही क्लियर और क्लीन लगने लगेगा। अगर आपकी आंखों के नीचे काले घेरे हैं तो अगर आप इस तरीके से मसाज करेंगे तो वो समस्या भी दूर हो जाएगी। अब यहाँ मैंने सात आठ मिनट तक मसाज कर ली है। अब आपको क्या करना है, अपने फेस को अभी नहीं धोना है। आप दस मिनट के लिए फेस को ऐसे ही रहने दें और दस मिनट बाद आप अपने फेस को नॉर्मल वाटर से धोकर साफ़ करेंगे।
अगर आप मेरे बताए अनुसार ये face pack अपने चेहरे पर लगाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। Bye bye.